नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि यहां पर जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि चारों तरफ जो है माहौल बेहद गरमाया हुआ है। महाराष्ट्र की राजनीति की आज बात करेंगे, क्योंकि देखिए महाराष्ट्र में eknath shinde जो है बीते दिनों जब ये खबर आई थी कि उन्होंने बागी तेवर अपना लिया है भाजपा के लिए, क्योंकि मंत्रिमंडल में उन्हें कोई बढ़िया जगह नहीं मिल रही थी उनके गुट के नेताओं को, जिसके बाद उनके गुट के नेता जो है लगातार बागी नजर आ रहे थे। आज देखना बेहद दिलचस्प होगा कि उनके नेता जिस तरीके से बागी नजर आ रहे हैं, क्या उन बागी नेताओं को लेकर के जो यहाँ पर माहौल इस वक्त देखने को मिल रहा है, यानी कि जो ये देखने को मिल रहा है कि लगातार जिस तरीके से वो एक के बाद एक मुद्दे उठाते चले जा रहे हैं, एक के बाद एक जो है बातें सामने रखते चले जा रहे हैं, क्या उस बातों को सुनने के बाद ये चीज़ नहीं माना जा सकता कि यहाँ पर जो है, अम, यहाँ पर जिस तरीके से महाराष्ट्र की सियासत में एक के बाद एक खलबली लग रही है, तो ऐसे में शिंदे एक बार फिर से उद्धव के साथ मिल सकते हैं, क्योंकि देखिए राजनीति है, इसमें कोई कभी भी किसी के पाले में चला जा सकता है। और महाराष्ट्र की राजनीति तो ऐसी रही है जहाँ पर हमने eknath shinde का जो एकदम से बदलता हुआ तेवर था वो हमने देखा था। तो जब वो फ्लिप करके भाजपा के साथ जा सकते हैं, तो जब भाजपा की तरफ से उनको लात मारा जा रहा है और इधर uddhav thackeray अगर उन्हें ऑफर करते कि मुख्यमंत्री आप ही रहेंगे लेकिन शिवसेना में वापसी कर लीजिए, तो क्या वो शिवसेना में वापसी करेंगे, क्योंकि उनके गुट के नेताओं की तरफ से दबाव बढ़ना अब शुरू हो गया है। कमेंट सेशन में आप ज़रूर बताएं कि यहाँ पर जो है महाराष्ट्र की सियासत में जो उथल पुथल चल रहा है, जो यहाँ पर लगातार एक के बाद एक जो है टकराव चल रहे हैं, उस बीच में uddhav thackeray जो अब साम दाम दंड भेद की नीति पर पहुंच चुके हैं और लगातार कोशिश कर रहे हैं कि eknath shinde को किसी तरीके से जो है अपनी तरफ कर लिया जाए, क्या वो सच में अपनी तरफ करने में कामयाब रहेंगे? और जो ये ऑफर अगर वो देते हैं तो क्या यहाँ पर eknath shinde जो अभी तक uddhav thackeray को लेकर के ये बात कहते हुए नजर आए थे कि मेरे दिल में अभी भी उनके लिए इज्जत है, क्या वो वापसी कर पाएंगे? क्योंकि भाजपा को लेकर के वो ऐसा कोई बयान नहीं देते हैं, लेकिन अगर eknath shinde की मैं बात करूँ तो uddhav thackeray के लिए वो अभी भी जान हाजिर करने को तैयार रहते हैं। बहरहाल मुख्यमंत्री का कुर्सी उन्हें मिल चुका है, मुख्यमंत्री की कुर्सी पर ही बने रहने के लिए, लेकिन आगामी चुनाव में जनता के सामने एक बार फिर से अपना फोकस जो है ये दिखाने के लिए कि हम शिवसेना के साथ गद्दारी नहीं किए, क्या इसको देखते हुए एक बार फिर से कदम उठाएंगे या नहीं, कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS।